जमो कश्मीर की बात करें तो जो मिलिटेंट्स हैं वो एक्टिविटीज कुछ समय की बात करें जिस तरह से जब 370 को जमो कश्मीर से हटाया गया था और उसके बाद कड़ा जो सुरक्षा बंदवास थे वो पूरे जमो कश्मीर में किये गे तो और केंदर सरकार के द्वारा आर्दसनिक बलू की तैनाती जो थी वो जमो कश्मीर में बारी संख्या में की गई थी आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी खबर जो है वो बारामुला जिले से आ रही है जहां पर एक इनकोंटर जो है वो हुआ है और इस इनकोंटर में सुरक्षा बलू के द्वारा ए एक इनकोंटर जो था वो वहाँ पर हुआ जब तलाशिय ब्यान वहाँ पर चल दा था जिसके बाद एक इनकोंटर वहाँ पर शुरू है और इस इनकोंटर के चलते सबसे पहले सुरक्षा बल जो थे उनके द्वारा मिलिटन्स जो वहाँ पर छुपकर बैटे थे उन्हें ये कहा गया कि आप आतम समर्पन कर लें लेकिन जो मिलिटन्स थे उनके द्वारा गोला बारी करनी शुरू कर दी गई जिसके बाद एक इनकोंटर शुरू हो गया और उस इनकोंटर में जो है वो सुरक्षा बलू के द्वारा एक मिलिटन्स जो है उसको मार गिराया गया है आ उससे तालूक रखता था और काफी वारदात में ये शामिल था और सुरक्षा बलू को इसकी तलाश थी और आज सुरक्षा बलू की तलाश पूरी हुई कि मौमिन गोजरी जो की लस्कर तुलबा संगठन का मिलिटन था वो सुरक्षा बलू के साथ 12 मुला में हुए इंकोंट है वो इस इंकोंटर में गायल हुआ है बड़ी खबर 12 मुला से एक मिलिटन जो है वो सुरक्षा बलू के द्वारा मार गिराया गया आपको बता दें कि अगर सुरक्षा बलू की बात करें तो लगातार जम्मो कश्मीर में जिस तरह से उप्रेशन आलाउट जो है उसके चल जाकिर मुसा उसको शुरक्षा बलू के द्वारा मार गिरा गया था आपको बता दें कि कि पर पर बाद करें तो गाटी की बात करें तो कड़े सुरक्षा बंदवास तबहां किये गए हैं और इसी जो मिलिटेंट्सी या इसे निपटने के लिए के अंदर दुआरा अर्ध्जनिक बलू की तैनाती जो है वह बहां पर की गई है फिलाल बड़ी खबर इस समय की यह है क की बारा मुला में इनकोटर हुआ है जिसमें लश्करे तोईबा संकठ्षन का एक मिलिटेंट जो है वह मार गिराया गया है केमरामेन रमनकुमार के साथ रभी शर्मा यूनिवर्सल लिज टाइम लाइन जम्मू